Hello everyone, forum MK channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम डिस्कस करने वाले हैं उन सभी यूनिवर्सिटीज के ऊपर, उन सभी स्टेट के ऊपर जहां पर नर्सिंग एप्लीकेशन फॉर्म निकल चुके हैं गवर्नमेंट नर्सिंग कॉलेज के लिए। बहुत ज़्यादा इंक्वायरी जा रही थी, बहुत ज़्यादा कमेंट आ रहे थे स्टूडेंट के, सर आप एक वीडियो बनाइए जिसमें हमको बताइए कि कहाँ कहाँ पर फॉर्म निकल चुके हैं और आपके मुकेश सर आपको बताएंगे कि आपके यहाँ फॉर्म कब आने वाले हैं। ठीक है, तो पहले उन सभी यूनिवर्सिटीज की, उन सभी स्टेट की मैं बात कर लेता हूँ जहां पर फॉर्म ऑलरेडी निकल चुके हैं, ताकि आपको वेट करना ना पड़े, आपको इंतजार करना ना पड़े। तो चलिए वन बाय वन करके मैं यहाँ पर शुरू करता हूँ। सबसे पहले आता है आपका एस जी पी जी आई। ठीक है, तो एस जी पी जी आई में आपके फॉर्म निकल चुके हैं गवर्नमेंट नर्सिंग कॉलेज के लिए। अगर आप बी एस नर्सिंग करना चाहते हो, जे एन एम करना चाहते हो, ठीक है, कोई भी कोर्स करना चाहते हो तो आपने यहाँ पर अप्लाई कर दिया होगा। जैसा कि यहाँ पर जो बी एस नर्सिंग का एंट्रेंस एग्जाम कंडक्ट होने वाला है उसकी डेट यहाँ पर 25 जून 2022 रहने वाली है। तो आपने यहाँ पर फॉर्म अप्लाई कर दिया होगा एस जी पी जी आई में। ये कौन से स्टेट का है? यह है उत्तर प्रदेश का। ठीक है, यूपी स्टेट का ये रहने वाला है। तो आपने यहाँ पर फॉर्म अवश्य अप्लाई कर दिया होगा। इसके बाद आता है नंबर टू, जैसा कि स्क्रीन पे आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर भी फॉर्म निकल चुके हैं। टाइम टेबल यहाँ पर आपको शो हो रहा होगा। यहाँ पर जो एंट्रेंस एग्जाम कंडक्ट होने वाला है पीजीआई में वो 28 जुलाई 2022 यहाँ पर रहने वाला है। अब आप बोलेंगे सर जून और जुलाई में काफ़ी सारे एंट्रेंस एग्जाम हैं तो तैयारी कैसे करें? तो तैयारी का पूरा बंदोबस्त आपके मुकेश सर ने कर रखा है। जैसा कि स्क्रीन पर आप देख पा रहे होंगे ये हमारी कोचिंग सेंटर है जो ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर अवेलेबल है, यानी कि आप घर बैठे भी तैयारी कर सकते हो। ठीक है, तो आप अगर ज्वाइन करना चाहते हो कोचिंग को तो लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। आपको एक एप्लीकेशन डाउनलोड करना होगा MKS ACADEMY नाम से। यहाँ पर जो ये एप्लीकेशन है इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, वहां से आप डाउनलोड करके ऑनलाइन कोचिंग ज्वाइन कर सकते हो। ठीक है, तो तैयारी की चिंता आपको बिल्कुल भी नहीं करनी है। यहाँ पर पीजीआई में 28 जुलाई को यानी कि लास्ट जुलाई को आपका एंट्रेंस एग्जाम कंडक्ट होने वाला है और आई होप आपने यहाँ पर अप्लाई भी कर दिया होगा। अगर आपने यहाँ पर अप्लाई नहीं किया है तो तुरंत यहाँ पर अप्लाई कर दीजिए। चौबीस छः तक इसकी लास्ट डेट रहने वाली है। इसके बाद आता है आपका केजीएमयू उत्तर प्रदेश में। ठीक है, जो आपका किंग जॉर्ज मेडिकल यूनिवर्सिटी है, यहाँ पर फॉर्म निकल चुके हैं और अभी भी टाइम है, यहाँ पर आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हो। जैसा कि स्क्रीन पे आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर फॉर्म स्टार्ट हो चुके हैं और यहाँ पर जो आपका एंट्रेंस एग्जाम है 24 जुलाई 2022 को कंडक्ट होने वाला है, तो आप आराम से तैयारी कर सकते हो। सो यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे कि अधिकतर जो एंट्रेंस एग्जाम है वो आपके जुलाई मंथ में कंडक्ट होने वाले हैं, ठीक है। और यहाँ पर हम मध्य प्रदेश, राजस्थान की भी बात करेंगे, पंजाब की भी बात करेंगे, ठीक है। पूरा का पूरा वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो यहाँ पर KGMU में जो लास्ट डेट रहने वाली है, देखो यहाँ पर पूरा टाइम टेबल आपको शो रहा होगा। यहाँ पर आपकी लास्ट डेट दिखा रखी है 15 जुलाई 2022। तो 15 जुलाई 2022 तक आप आराम से फॉर्म अप्लाई कर सकते हो। और यहाँ पर जो एंट्रेंस एग्जाम रहने वाला है वो आपका 24 जुलाई 2022 को रहने वाला है। इंडिया में नाम चलता है KGMU का। तो यहाँ पर ऑल इंडिया के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं किंग जॉर्ज मेडिकल यूनिवर्सिटी में, और यहाँ पर आपको अवश्य ट्राई करना चाहिए, ठीक है। और इसके अलावा कौन कौन सी यूनिवर्सिटीज है जहाँ पर फॉर्म निकल चुके हैं, जैसा कि स्क्रीन पे आप देख पा रहे होंगे, अभी भी टाइम है, अभी भी टाइम है, फॉर्म आप भर सकते हो। यहाँ पर 30 जून 2022 रहने वाली है। कहाँ का है ये? उत्तराखंड का, ठीक है। तो उत्तराखंड में ऑल इंडिया के कैंडिडेट फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं 30 जून 2022 तक। तो यहाँ पर अब आपको वेट नहीं करना है क्योंकि उत्तराखंड में फॉर्म निकल चुके हैं और यहाँ पर एंट्रेंस एग्जाम आपका जुलाई मंथ में ही रहने वाला है। तो स्टूडेंट आपने यहाँ पर एक नोटिस किया होगा एक बात, जुलाई में बहुत सारों के एंट्रेंस एग्जाम है और मैं यही कहूँगा तैयारी शुरू कर दो। हमारा एक महीने वाला भी कोर्स है, जैसा कि स्क्रीन पर आप देख पा रहे होंगे, ये एक महीने डेढ़ महीने में आप आराम से कवर कर सकते हो। शॉर्ट नोट्स है और आपको सस्ता भी पड़ेगा। इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, इसके लिए आपको MKS academy app download करना होगा। आराम से एक दो महीने में आप तैयारी कर सकते हो। सो यहाँ पर उत्तराखंड में भी फॉर्म निकल चुके हैं और कहाँ कहाँ पर निकल चुके हैं ताकि आपको वेट ना करना पड़े। आप सभी को पता होगा कि इंडिया का जो टॉप मेडिकल कॉलेज है एम्स का नाम आपने सुना होगा, एम्स दिल्ली में। तो एम्स दिल्ली में फॉर्म निकल चुके हैं और एग्जाम भी हो चुका है। अब यहाँ पर रिजल्ट का आपको वेट करना होगा, ठीक है। रिजल्ट कब आएगा आपके मुकेश सर आपको बता देंगे, ठीक है। तो यहाँ पर एम्स में ऑलरेडी फॉर्म निकल चुके हैं। बहुत सारे स्टूडेंट के कमेंट आ रहे थे सर फॉर्म कब आएंगे कब आएंगे, तो 2022 में फॉर्म निकल चुके हैं, एग्जाम भी हो चुका है। अब तो आपको 2023 में वेट करना होगा। इसके बाद हम बात कर लेते हैं बिहार की, ठीक है। तो बिहार में आपके गवर्नमेंट नर्सिंग कॉलेज के फॉर्म निकल चुके हैं, जैसा कि स्क्रीन पे आप देख पा रहे होंगे। यहाँ पर बिहार में आपके फॉर्म निकल चुके हैं, ऑल इंडिया के कैंडिडेट यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर जो आपका एंट्रेंस एग्जाम कंडक्ट होने वाला है 24 जुलाई। देखो बहुत सारे ऐसे एंट्रेंस एग्जाम है जो 24 जुलाई को कंडक्ट हो रहे हैं, ठीक है। तो थोड़ा सा इस बात का भी ध्यान रखना, जहां पर आप फॉर्म अप्लाई करने जा रहे हो तो ये देख लेना कि जो हमने पहले अप्लाई किया था वहां पर एंट्रेंस एग्जाम कब है और जो दूसरी जगह हम अप्लाई कर रहे हैं वहां पर एंट्रेंस एग्जाम कब है, क्योंकि अगर सेम डेट को हो गया तो फिर आप दोनों जगह कैसे जाओगे, ठीक है। तो इसका थोड़ा सा ध्यान रखना। तो यहाँ पर बिहार में चौबीस जुलाई को होने वाला है। इसके बाद बात कर लेते हैं जम्मू एंड कश्मीर की। बहुत ज़्यादा कमेंट आ रहे थे सर जम्मू एंड कश्मीर में फॉर्म कब आएंगे, तो ये लीजिए फॉर्म ऑलरेडी निकल चुके हैं और मैंने वीडियो भी बनाया। तो यहाँ पर चैनल जिन्होंने सब्सक्राइब कर रखा होगा, बेल आइकन पर प्रेस कर रखा होगा, जम्मू एंड कश्मीर का उनको मिल भी गया होगा, ठीक है। तो यहाँ पर 19 जून 2022 को एंट्रेंस एग्जाम कंडक्ट होने वाला है आपके जम्मू एंड कश्मीर में बीएससी NURSING एंट्रेंस एग्जाम। तो अब आपको यहाँ पर वेट नहीं करना है, फॉर्म निकल चुके हैं। इसके बाद हम बात कर लेते हैं मिलिट्री NURSING की। बहुत ही अच्छी यहाँ पर अपॉर्चुनिटी रहती है गर्ल्स के लिए। तो यहाँ पर अगर आपका मिलिट्री NURSING में सिलेक्शन हो गया तो आप लाइफ सेट समझ सकते हो। यहाँ पर मिलिट्री NURSING में एक्चुअली होता क्या है, गवर्नमेंट की, सरकार की जितनी भी फैसिलिटीज होती है, जितनी भी सुविधाएं होती है आपको दी जाती है। और यहाँ पर समझो कि 100% आपका जॉब है, क्योंकि यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा वैल्यू होती है और यहाँ पर फिलहाल गर्ल्स ही अप्लाई कर सकते हैं मिलिट्री NURSING में। अब यहाँ पर हमारे पास कमेंट आते हैं सर मिलिट्री NURSING के एग्जाम कब होंगे, एंट्रेंस एग्जाम कब होगा। तो मैं आपको बता देता हूँ नॉलेज के लिए, यहाँ पर नीट का एंट्रेंस एग्जाम देना होगा, सिंपल सी बात है, अलग से कोई भी एंट्रेंस एग्जाम नहीं होगा, नीट के थ्रू यहाँ पर सिलेक्शन होगा। सो यहाँ पर आपने रजिस्ट्रेशन तो कर ही दिया होगा, पंजीकरण तो आपने कर ही दिया होगा, तो कोई दिक्कत वाली बात ही नहीं है। अब आपको नीट का एग्जाम देना है और यहाँ पर आपको पंजीकरण करना है, बस इतना सा काम करना है मिलिट्री NURSING के लिए। इसके अलावा देखो अभी तो काफ़ी सारी यूनिवर्सिटीज है, जैसे कि वेस्ट बंगाल, वेस्ट बंगाल में फॉर्म निकल चुके हैं, पश्चिमी बंगाल में आपके फॉर्म निकल चुके हैं ANM, GNM, BS NURSING के। तो अब आपको यहाँ पर वेट नहीं करना है। इसके बाद आता है आपका कॉलेज ऑफ NURSING Tamil Nadu. तो तमिलनाडु में भी फॉर्म निकल चुके हैं गवर्नमेंट NURSING कॉलेज के लिए। अगर आपको भी गवर्नमेंट NURSING कॉलेज से बीएससी NURSING का कोर्स करना है तो यहाँ पर आप प्रवेश ले सकते हो। और जैसा कि आप सभी को पता होगा कि आपके मुकेश सर आपको पूरा सपोर्ट करते हैं, आपके हर एक कमेंट का रिप्लाई देते हैं, क्योंकि आप सभी प्रिय विद्यार्थी हमारे लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो यहाँ पर हेल्प करना हमारा कर्तव्य है, हमारा फर्ज है। आपके मुकेश सर आपके हरदम साथ रहेंगे, लाइक बनता है इस बात पे। और भी यहाँ पर देख लेते हैं army institute of NURSING Guwahati, ठीक है। तो यहाँ पर अभी भी टाइम है, यहाँ पर अभी भी टाइम है, फॉर्म आप अप्लाई कर सकते हो। यहाँ पर 25 जून 2022 लास्ट डेट रहने वाली है, ठीक है, जैसा कि आप देख पा रहे होंगे। तो यहाँ पर आप अभी भी फॉर्म अप्लाई कर सकते हो। इसके बाद अगर हम बात करें एंट्रेंस एग्जाम कब होने वाला है आपके आर्मी इंस्टीट्यूट ऑफ NURSING में, ठीक है। तो यहाँ पर दिखा रखा होगा आपको conduct of the जुलाई में, ठीक है, नाइन जुलाई में। अब यहाँ पर आपको कंफ्यूज बिल्कुल भी नहीं होना है। ये जो आर्मी इंस्टीट्यूट है ये अलग है और मिलिट्री नर्सिंग अलग है, ठीक है। वो नीट के थ्रू होगा और ये गुवाहाटी वाला एंट्रेंस एग्जाम के द्वारा होगा, ठीक है। दोनों में बहुत बड़ा अंतर है। इसके बाद आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे आपके उत्तर प्रदेश में जो director of medical health service है वहां पर एएनएम जीएनएम के फॉर्म निकल चुके हैं। मैंने वीडियो भी बना दिया था आप लोगों के लिए, तो जिन्होंने चैनल सब्सक्राइब कर रखा होगा उनको तो सबसे पहले मिल गया। इन सब के बाद आता है आपका इंडिया का top medical university B H U, Banaras Hindu university. अगर आपका सिलेक्शन यहाँ पर हो गया तो समझो आपकी लाइफ सेट है। यहाँ पर सिलेक्शन होने का मतलब है हंड्रेड परसेंट जॉब। जैसे आप यहाँ पर कंप्लीट कर लोगे नर्सिंग का कोर्स, उसके बाद आपको हंड्रेड परसेंट जॉब मिल जाएगी, क्योंकि आपकी वैल्यू बहुत अधिक हो जाएगी। आपको पता है कि बी एच यू का नाम इंडिया में और आउट ऑफ कंट्री चलता है। अगर आपका सिलेक्शन हो जाएगा तो आपका भी नाम चलेगा इंडिया में, ठीक है। तो यहाँ पर नीट के द्वारा सिलेक्शन होने वाला है बीएस नर्सिंग में, यानी कि नीट का फॉर्म आपको भरना होगा, नीट का एग्जाम आपको देना होगा, उसी के बेसिस पे यहाँ पर सिलेक्शन होने वाला है आपके बी एच यू में। बी एच यू के बाद आता है आपका जिपमर। ये भी इंडिया का top most important medical college है। यहाँ पर भी चाहे तो आप बीएस नर्सिंग का कोर्स कर सकते हो, बट उसके लिए आपको नीट का एग्जाम देना होगा, ठीक है, बी एच यू के लिए और जिपमर के लिए। I hope आपने नीट का फॉर्म अवश्य भर दिया होगा, तो कोई दिक्कत वाली बात ही नहीं है। उसके थ्रू आपका यहाँ पर अगर अच्छे नंबर आए तो सिलेक्शन यहाँ पर हो जाएगा। बस आपको यहाँ पर पंजीकरण करना है। अब आप बोलेंगे सर हमको पंजीकरण कैसे करना होगा, तो आपके मुकेश सर आपको बताएंगे। आपने चैनल सब्सक्राइब कर ही रखा है तो एक परसेंट पे आपको दिक्कत नहीं आएगी, आपके मुकेश सर आपके साथ है। सबके बाद हम बात कर लेते हैं दिल्ली की, ठीक है। दिल्ली में जो लेडी हार्डिंग मेडिकल कॉलेज है एल एच एम सी, जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे, यहाँ पर एक्चुअली पहले क्या होता था, आपका एंट्रेंस एग्जाम कंडक्ट करवाया जाता था, ठीक है। बट 2022 से यहाँ पर नीट के द्वारा प्रवेश होगा आपके एल एच एम सी में। इसके अलावा राकोन, ठीक है, Rajkumari Amrit Kaur college of nursing, यहाँ पर भी आपको नीट का एग्जाम देना होगा। तो यहाँ पर आपको नॉलेज मिली होगी कि कहाँ कहाँ पर नीट का होने वाला है और कहाँ कहाँ पर फॉर्म निकल चुके हैं। अब आप बोलेंगे सर हमारे यहाँ फॉर्म कब आएंगे, हमारे पास कमेंट आ रहे थे, क्योंकि आपके मुकेश सर तो हर एक कमेंट को देखते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर राजस्थान, मध्य प्रदेश और यूपी में जो अटल बिहारी है, ठीक है, सपाई इटावा है, बहुत ज़्यादा कमेंट आ रहे थे, पंजाब, हरियाणा, इन सभी स्टेट से। तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि राजस्थान में जो फॉर्म है वो आपको लास्ट जुलाई में देखने को मिलेंगे, ठीक है। और मध्य प्रदेश में जो फॉर्म है ये आपको लास्ट जुलाई से भी बाद में देखने को मिलेंगे, सिंपल सी बात है, ठीक है। और अटल बिहारी और सपाई इटावा में फॉर्म आने वाले हैं, एक हफ्ते का टाइम है।
चैनल सब्सक्राइब कर रखा होगा तो आपको मिल जाएगा। तो I hope आपको काफ़ी सारी जानकारी मिली होगी और MKS अकेडमी जो हमारी कोचिंग है वहाँ ऑनलाइन आप तैयारी कर सकते हो और सिलेक्शन पा सकते हो, ठीक है। इसके लिए आपको MKS academy app download करना होगा। अगर आप व्हाट्सएप पे संपर्क करना चाहते हो कोर्स खरीदने से रिलेटेड, तो ये देखो ये व्हाट्सएप नंबर है, इन पे आप हमें बता सकते हो कि सर हमको कोर्स खरीदना है, तो हम आपकी हेल्प करेंगे। लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है।